नमस्ते प्यारे बच्चो, स्वाइटा है आपका रामरूप सर्मा चेनल पर और मैं हूँ रामरूप सर्मा बच्चो आज यानि के अर्थिस तारिक जो हो चुकी है, आज तो एक तारिक आचुकी है आपके zilt आ चुके है, फाइनली विजट एक तरीके से आ चुका है और एक last chance आप लोगों के पास है spot round में जाने के लिए तो अगर आप देखना चाहते है spot round पर क्योंकि मुझे ऐसा लगता है बच्चो कि spot round में आपको काफी अच्छी opportunity मिल सकती है जैसा मुझे लग रहा है जिस तरीके से मुझे लग रहा है कि spot round में आपको काफी अच्छी अच्छी opportunity मिल सकती है तो अगर आप विड्रो करके जाना चाहते हैं या फिर आपको seat नहीं मिली है या आपका cancel हो गया किसी भी तरीके से तो आप जा सकते हैं फ्रीज वालोंने तो फ्रीज करी दिया होगा आज मैं अपनी वीडियो में बताना चाहता हूँ कि कौन-कौन से document है जिने exactly आपको ले जाना बहुत जरूरी है बच्चों इस वीडियो को बहुत ध्यान से समझेगा सुरू से लेके last तक समझेगा क्योंकि ये एक बहुत बड़ा game होगा और ये game cable और cable आपके लिए 5 से 10 minute का होगा अगर आपके पास everything available है सब चीज आपके पास है वहाँ पर तो आपको काम्याभी 5 minute में आपको अच्छी seat अच्छी branch अच्छा college तुरंच मिल जाएगा लेकिन अगर इन में से कोई भी चीज रह गई या कुछ चीज रह गई तो फिर वहाँ पर आपका काम नहीं बनेगा यान की पस्ताते रह जाएंगे इसलिए मैंने लिखा भी है कि भूलना जाना और time से पहले आना इस वाद को बहुत ध्यान से समझेगा आपको date कौन-कौन सी और किस-किस category को कितने बज़े आना है मैंने पिछली वीडियो में बता दिया है date मैं आपको फिर बतायता हूँ 2nd of November, 3rd of November, 4th of November and 5th of November अगर सपोज करिए आपको 12 बज़े से 2 बज़े की बीचनों बुलाया है और मान लो आपकी category OBC है और अगर आप 2 बज़े से 2 बज़े पहुंचते हैं तो बच्चो आपका जो seat है वो कोई और ले गया होगा ऐसा कोई छीना जवटी रही होगी लेकिन अपने time पर, अपने CRL पर, अपने CRL के number पर आपको वहाँ होना बहुत जरूरी है बच्चो मैं आपको धरानी रहा हूँ, कभी-कभी कुछ बच्चे ऐसा करते हैं एक घंटे पहले से बैठे होते हैं लेकिन जैसे उनका number आगया होता है वो बहार भूमने चले गए होते हैं या कहभी चले गए होते हैं ऐसी घलती बिल्कुल भी मत करिएगा और कौन-कौन से डोकूमेट ले जानी है, फोटो कौपी कौन-कौन से ले जानी है यह मैं आपको अभी और आज ही बतायता हूँ, पूरी तरीके से आपको अच्छे तरीके समझ लेजिए और जो आपके फ्रेंड्स हैं, या दूसरे आपके दोस्त या जो भी आपके नियरर डियरर हैं उनको भी अच्छे तरीके से इन बातों को बता दीजिगा, चलिए तो मेरी इस बात को तो आप समझी रहोंगे, दूसरी बाती मैंने यहाँ पर लिख दिया है बच्छो के साबधानी हटी तो आपकी सीट लुटी कहने का मतलब यह है कि अगर आप अपने CRL के टाइम पर अपने सीक्वेंस में वहाँ पर अच्छे तरीके से नहीं बैठे हुए अच्छे तरीके से मतलब पूरी तरीके से आप चीजों को नहीं सुन रहें क्योंकि वहाँ पर एनॉंसमेंट होते रहेंगे यह सीट ओवर हो चुकी है इतनी सीट बची हुई है अभी आपके पास यह opportunity है जल्दी आएं और बताएं आपको लेनी है या नहीं लेनी है आपका वहाँ पर यह नहीं चलेगा कि मैं पूछ के देखता हूं मेरा side document रह गया है मेरी फीस रह गयी है यह भिलकुल भी वहाँ अपर नहीं चलेगा यह तो आपको पता ही होगा के डिट्यू यानि की दिल्ली टेक्निकल यूनिवर्सिटी के अंबेड कर और आडिटोरियम में यह होगा और पिछली वीडियो में मैंने टाइम और साथ की साथ डेट और साथ के साथ कैटेगरी आप लोगों के लिए बता यह सीट एवलेबल हैं और आप मुझे इसमें से चूज करनी है यह कॉलेज एवलेबल हैं इसमें से मुझे चूज करना है बहुत अच्छी अपरसेटी है आपके सामने सब कुछ रखा हुआ होगा जो आप चाहेंगे वह उठा सकते हैं सीक्वेंस की बिलकुल भी कोई बनना है तो एक ही चीज काफी होगी ध्यान रखना होगा कि इसका ओरिजन भी आपको ले जाना है और साथ की साथ आपको सैल्फ अटेस्टिट फोटो कपी भी ले जानी है दूसरी जो चीज है बच्छो आपको फिटनेस सेर्टिपिकेट यह सिंपल है बहुत जादा आपक करके किसी भी MBBS डॉक्टर से स्टैंप और उसके सिंपल लगवा लीजिए यह आपका चलेगा तो सिंपल फिटनेस सेर्टिपिकेट है यह इसका नाम मैडिकल सेर्टिपिकेट बिल्कुल भी नहीं है बच्छो हैना दीसरी जो चीज है वो है सबसे बढ़ी चीज कैटेगरी सेर्टिपिकेट बच्छो हैना कैटेगरी सार्टिपिकेट को आपको चल आप ले जाना है और ऐस फूटो पकूपर भी ले जाना है वैसे आप खुद वहां पर जाएंगे तो सेल पटेस्ट आप वहां पर भी कर सकते हैं अगली चीज है बच्छो यह भी जरूर में प्रोफाइल लेटर निकाल लिया होगा उसे आप जरूर ले जाईएगा उसके साथ साथ में बचो जो सबसे बढ़ी चीज है और जो सबसे जरूरी चीज है जिसे किसी भी हालत में इग्नोर नहीं किया जा सकता है वो है आपका डिमांड ड्राफ्ट यानिकी डिडी अगर ध्यान रखिएगा बच्चों यहां पर मैंने लिख दिया है जे एसी डैली हाइफन टू जीरो टू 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 एडमिशन फीस इस यहां पर बनेगा इन फेवर आफ यह होगा और पेवन होगा न्यू डैली अच्छे तरिकी से आप समझ लीजेगा फिर दुबारा मैं बता इन फेवर आफ में होगा जे एसी डैली टू जीरो टू टू एडमिशन फीस इन फेवर आफ न्यू डैली और एक आपके तीन पास्पोर्ट साइज फोटोग्राफ भी लेके जाएगा इसके एडिशन में बच्चों आप जे मेंस का रिजल्ट भी आप ले जाएं कोई प्र पास्पोर्ट साइज फोटोग्राफ भी आप रखके ले जाएगा तो यह चारपार चीज़े हैं जो आपको एट टाइम एट एट मुमें आपको निश्यत रूप से चाहिएगी मैंने पिछली वीडियो में डेट और टाइम डाल चुका हूं वो डेट और टाइम अच्छे विड्रो होनी चाहिए या आपकी सीट कैंसल होनी चाहिए या आपको कोई भी सीट नहीं मिली हुई होनी चाहिए और आप जे एसी में रजिस्टरड जरूर होने चाहिए तो जल्दी से जल्दी आप त्यारी कर लें सब चीजों की विड्रोड आपका या आपकी कैंसल सीट या आपको कोई भी सीट नहीं मिली 95,000 का रुपीज का DD बहुत जरूरी है और वो DD फेवर होना चाहिए New Delhi पर और इन फेवर होना चाहिए JAC Delhi 2022 admission fees और फिर कोई भी गलती आप से नहीं होगी आपको बहुत बड़ी opportunity मिलेगी जिन चीजों के लिए आप पहरे राउंड दूसे राउंड तीसे राउंड या चोथे राउंड में परेशान थे वो चीज आपको fruit की तरके से भी मिल सकती है बचों अगर लेट हुए तो आपकी सीट को कोई और लेजा सकता है लेट का मतलब यह नहीं है कि आप सोवेच छेवजी जाटे बैट जाए यानकि जो भी time duration आपके लिए दिया गया है जो मैंने पिछली वीडियो में बता दिया है उससे 15 वेट पहले पहुंचाईएगा hall में बैट लीगा अराम से और अपने time का इंतजार करिएगा जैसे आपका CRL के according CRL के according नमबर आएगा आप तुरंट वहां पर present होईएगा decision लीजिएगा अपने document दिखाईएगा और अपना DD दिखाईएगा और आपका admission तभी के तभी जो half admission ने वो हो जाएगा और जो बची होई चीज़े हैं आपको उस college में जाकर देनी होगी वीडियो को like करें share करें और जादा से जादा वीडियो को share करिएगा ताकि कोई भी बच्चा information की वजए से अपनी seat को lose ना कर दे तो यह last chance है बच्चो यह final chance है आप लोगों के लिए